तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग relation between roots and coefficient से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल Questions को सॉल्व करेंगे। ठीक है, हमारे पास जो पहला न्यूमेरिकल क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से है कि सॉल्व द इक्वेशन। एक इक्वेशन दिया है x cube minus nine x square plus fourteen x plus twenty four बराबर जीरो। एक इक्वेशन दिया है, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। Two of whose roots are in the ratio of two ratio three, और टू Roots का रेशियो दिया है, टू Roots का रेशियो दिया है, क्या दिया है इसका रेशियो टू रेशियो थ्री। इस प्रकार से हमको एक क्वेश्चन दिया गया है और इस क्वेश्चन, ये जो इक्वेशन दिया गया है इस इक्वेशन को हमको सॉल्व करना है, जबकि इसका टू Roots का जो रेशियो है टू रेशियो थ्री दिया गया है। आपको याद होगा जब आप क्लास टेंथ थे तो आपको, आप कुछ इस टाइप का क्वेश्चन बनाए होंगे। कैसे बनाए थे कि आपको क्वेश्चन में कहा जाता था राम तथा, राम तथा रहीम की वर्तमान आयु का अनुपात, वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात आठ है। तब हम लोग कैसे लिखते थे, देखिए पहला है राम का तो ये हुआ राम का, दूसरा है रहीम तो ये हुआ रहीम का। तो हम लोग लिखते थे राम की वर्तमान आयु, राम की वर्तमान आयु हम लोग मान लेते थे, पहले मान लेते थे, माना राम की वर्तमान आयु क्या लिखते थे, पाँच है तो पाँच एक्स लिखते थे, और रहीम की वर्तमान आयु, रहीम की वर्तमान आयु यहाँ पर आठ है तो क्या लिखते थे, आठ एक्स लिखते थे। बात समझ रहे हैं? तो जब भी रेशियो में रहेगा ना तो, तो आपको मान लेना है, आपको क्या करना है, मान लेना है, तभी आप बना पाएंगे। तो चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। हम लोग लिख लेते हैं कि लेट पी ऑफ एक्स बराबर x cube minus nine x square plus fourteen x plus twenty four equal to zero. यह हमको एक इक्वेशन दिया गया है। इसका अगर डिग्री देखा जाए, degree of P of x, P of x की डिग्री कितनी है, थ्री है, तो इसके Roots कितने होंगे, roots of P of x, इसके Roots भी कितने होंगे, थ्री ही Roots होंगे। जबकि दो Roots का रेशियो दिया है, कितना दिया है, टू रेशियो थ्री। तो हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं कि लेट ये पहला रूट है टू, तो इसको टू अल्फा मान लेते हैं, टू अल्फा, इसके लिए हम लोग मान लेते हैं थ्री अल्फा, एंड कोई एक दूसरा रूट हम लोग मान लेते हैं बीटा। तो टू अल्फा, थ्री अल्फा और बीटा, तो हमने यहाँ पर तीन रूट मान लिया क्योंकि इसके तीन Roots ही होंगे। Let two alpha, three alpha and beta be three roots Three roots of p of x बराबर ज़ीरो, यानी p of p of x बराबर ज़ीरो का तीन रूट्स क्या क्या है, एक टू अल्फा है, एक थ्री अल्फा है और एक बीटा है। तो इस प्रकार से हमने रूट्स मान लिया। अब देखिए ये जो हमारा इक्वेशन है, इस इक्वेशन को हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर कर देते हैं। जैसे यहाँ पर एक्स क्यू है माइनस नाइन एक्स स्क्वायर है प्लस फोर्टीन एक्स है plus twenty four equal to zero. ये आप देख रहे हैं क्या है, क्यूबिक इक्वेशन है। तो क्यूबिक इक्वेशन का जो जनरल फॉर्म होता है क्या होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d बराबर ज़ीरो। और इन दोनों के बीच हम लोग क्या कर देते हैं, कंपेयर कर देते हैं। अगर कंपेयर कर देते हैं, देखिए एक्स क्यू एक्स क्यू मिल गया, यानी ए के सेंटर में कुछ नहीं है यानी वन है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर मिल गया तो बी के सेंटर में माइनस नाइन मिला, एक्स एक्स मिल गया तो सी के सेंटर में फोर्टीन मिला, और डी के सेंटर में हमको क्या मिला, ट्वेंटी फोर। बात समझ रहे हैं, डी के सेंटर में क्या मिला, ट्वेंटी फोर। अब हमने जो रिलेशन पढ़ा था, relation between roots and coefficients, तो उसका हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। ठीक है, किसका यूज करेंगे, relation between roots and coefficient. By relation between roots and coefficients. तो Roots और Coefficients के रिलेशन से हम लोग जानते हैं। फर्स्ट क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर जो रूट है, एक टू अल्फा है, एक थ्री अल्फा है और एक बीटा है। तो यहाँ पर थ्री Roots होंगे यानी थ्री रिलेशन बनेंगे। फर्स्ट रिलेशन यानी पहला रिलेशन जो होता था, हम लोग सारे Roots का सम करते थे, तो इसको इसको और इसको क्या करेंगे, सम कर देंगे, यानी two alpha plus three alpha plus क्या है, बीटा। और इसका फॉर्मूला मैंने आपको बताया था क्या होता है, माइनस बी बटा ए। इसका क्या होता है, माइनस बी बटा ए होता है। तो टू अल्फा थ्री अल्फा कितना हुआ, फाइव अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस का माइनस बी। बी का मान कितना है, बी का मान आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, बी का मान कितना है, माइनस नाइन दिखाई दे रहा है। बी का मान कितना है, माइनस नाइन। तो हमने यहाँ पर माइनस तो पहले से है, यहाँ पर माइनस नाइन अपॉन ए, ए का मान कितना है, ए का मान एक है, ए का मान एक हमने लिख दिया। तो यहाँ से हमने लिख दिया फाइव अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस माइनस प्लस नाइन, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर वन। अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड रिजल्ट। देखिए पहला रिजल्ट में हम लोग क्या करते थे, सबको एक एक करके लेते थे, यानी एक टर्म एक टर्म एक टर्म। अब जो हमारा दूसरा रिजल्ट होता है, हम लोग क्या करते हैं, दो दो को लेते हैं। तो क्या करेंगे, टू अल्फा के साथ एक बार थ्री अल्फा को लेंगे, यानी two alpha into three alpha plus two alpha के साथ थ्री अल्फा को लिया। अब टू अल्फा को बीटा के साथ लेंगे तो टू अल्फा इंटू बीटा, तो टू अल्फा का काम खत्म हो गया। अब हम लोग आएंगे थ्री अल्फा पर, तो थ्री अल्फा और बीटा को साथ मिलेंगे, तो यहाँ पर लेंगे थ्री अल्फा और बीटा। अब इसका जोड़ा नहीं मिलेगा यानी छोड़ देंगे, बीटा अकेले हो गया। ठीक है, इसका फॉर्मूला होता था सी बटा ए, इसका फॉर्मूला क्या होता था, सी बटा ए। तो टू दो तीन छः alpha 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 square, two alpha beta three alpha beta कितना हो गया, फाइव अल्फा बीटा बराबर सी बटा ए, तो सी का मान कितना है, सी का मान 14 है, यहाँ पर दिख रहा है ये सी का मान 14 है और ए का मान 1 है, तो 14 बटे 1 हो जाएगा। अब आ जाइए यहाँ पर क्या लिखेंगे, 14 बटे 1 यानी 14, यानी इसका जो वैल्यू आया कितना आया, डायरेक्टली चाहे तो हम लिख सकते हैं क्या आया इसका, चलिए 14 इंटू वन इसका मतलब क्या हुआ 14, और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर 2, इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर 2। हमारा जो थर्ड होता है इसका यही लास्ट रिजल्ट बनेगा, और हमारा लास्ट रिजल्ट में क्या करते हैं, देखिए जैसे इसमें एक, एक, एक टर्म करके है, इसमें दो टर्म करके, फिर हमारा तीन करके होगा। और हम लोग इसमें क्या करते हैं, सारे का प्रोडक्ट करते हैं जितने रूट्स है, तो टू अल्फा है, थ्री अल्फा है, बीटा है, two alpha into three alpha into beta, C बटा ए हुआ तो यहाँ पर क्या होगा माइनस डी बटा ए। तो चलिए पुट कर देते हैं वैल्यू, यहाँ पर कर देते हैं, तो द्वितीय छ alpha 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 square into beta minus D का मान कितना है, यहाँ पे आ जाइए, दिख रहा है डी का मान कितना है चौबीस यानी ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे ट्वेंटी फोर, और ए का मान कितना है वन है, तो यहाँ से आप डायरेक्ट काट सकते हैं छः के छः, छः चौके चौबीस, यानी ये हो गया अल्फा स्क्वायर बीटा बराबर माइनस फोर। इक्वेशन वन हुआ, इक्वेशन टू हुआ, और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर थ्री, इसका हमने नाम दिया इक्वेशन नंबर थ्री। अब चलिए हम लोग इक्वेशन वन को, इक्वेशन टू को और इक्वेशन थ्री को सॉल्व करके अल्फा और बीटा के वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इक्वेशन वन से चल रहे हैं, वन इम्प्लाइज, ठीक है, वन से हम लोग देख रहे हैं वन क्या है, फाइव अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या है नाइन है, तो यहाँ से हम लोग बीटा का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, बीटा बराबर नाइन, इधर प्लस फाइव अल्फा है, तो इधर आने से माइनस फाइव अल्फा होगा। अब इस बीटा के मान को हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देते हैं, putting the value of beta into, into कहाँ पर, वन पर, इंटू टू पर, टू पर पुट कर दीजिए, इंटू टू, we get. बात समझ रहे हैं, बीटा के वैल्यू को हम लोग कहाँ पुट कर रहे हैं, इक्वेशन नंबर टू पर। तो इक्वेशन नंबर टू हमारे क्या है, एक बार लिख लेते हैं, six alpha square plus five alpha beta equals to क्या है, फोर्टीन है, इक्वल्स टू फोर्टीन, ठीक है। तो यहाँ से सिक्स अल्फा स्क्वायर रह गया प्लस फाइव अल्फा रह गया, बीटा का वैल्यू, बीटा का वैल्यू क्या है, nine minus five alpha, nine minus five alpha equals to कितना, फोर्टीन। बात समझ रहा है, ठीक है सारा। चलिए अब आगे चलते हैं, सिक्स अल्फा स्क्वायर प्लस देखिए पाँच नाम पैंतालीस, ये अल्फा है तो अल्फा लिख दिया, प्लस माइनस माइनस पाँच पच्चे पच्चीस, alpha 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 square equal to fourteen. यहाँ पर काम करते हैं सिक्स अल्फा स्क्वायर और माइनस पच्चीस अल्फा स्क्वायर, तो यहाँ से माइनस उन्नीस अल्फा स्क्वायर प्लस पैंतालीस अल्फा, ये प्लस चौदह है इधर आ जाएगा तो माइनस चौदह बराबर जीरो बचेगा। बोथ साइड, बोथ साइड हम लोग क्या करते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इधर भी और इधर भी, और माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये प्लस हो जाएगा, यानी उन्नीस अल्फा स्क्वायर प्लस माइनस से मल्टीप्लाई करें तो ये माइनस है तो प्लस हो गया, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, माइनस पैंतालीस अल्फा बचेगा, ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस चौदह बराबर जीरो। ठीक है, यहाँ तक आ गया। क्या आया, उन्नीस अल्फा स्क्वायर माइनस पैंतालीस अल्फा प्लस फोर्टीन बराबर जीरो। नीचे जगह नहीं है, अब हम लोग इधर लिख लेते हैं इस चीज को। तो ठीक है, अब हमको क्या मिला, 19 alpha square minus forty five alpha plus fourteen equals to zero. और आप देख पा रहे हैं ये हमारे क्या है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या होता है, एक आपका फॉर्मूला होता है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जिसकी मदद से हम लोग रूट फाइंड करते हैं, जो आपने क्लास टेंथ में पढ़ा था, जिसको हम लोग बोलते हैं द्विघाती सूत्र से मूल निकालना। ठीक है, यानी द्विघाती सूत्र का यूज करेंगे। तो जब हमारा हमने पढ़ा था जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, A x square plus B x plus C बराबर जीरो के फॉर्म में होता है। तो देख सकते हैं कि यह इसी फॉर्म में है। तब हम लोग x बराबर सूत्र होता था, x बराबर, लेकिन यहाँ पर वेरिएबल क्या है, अल्फा है, तो अल्फा बराबर क्या लिखेंगे, minus b plus minus root over b square minus four A C upon two A. ठीक है, तो चलिए यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से b, ठीक है, माइनस तो पहले से माइनस लिख दिया, और b का वैल्यू कितना, माइनस फोर्टी फाइव, तो यहाँ से लिखेंगे minus forty five plus minus root over b square, b square यानी ये यही, ये जो b है यानी माइनस फोर्टी फाइव का whole square minus four A C है, फोर का फोर ए, देखिए ए के सेंटर में कौन है उन्नीस, और सी के सेंटर में कौन है फोर्टीन, उन्नीस इंटू फोर्टीन अपॉन क्या हो जाएगा two A, two into A का वैल्यू कितना है उन्नीस है, तो यहाँ से क्या लिखेंगे उन्नीस। तो चलिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ से आपको मिलेगा फोर्टी फाइव प्लस माइनस, देखिए इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो इसको आपको कितना मिलेगा, इसको मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ यहाँ से देख के, ठीक है, आप कर लीजिएगा इसको सॉल्व कर लीजिएगा, इसका वर्गमूल फाइंड कर लीजिएगा, आपको यहाँ मिलेगा यहाँ पर thirty one into thirty one आएगा, इसके अंदर में क्या आएगा thirty one into thirty one. तो इस प्रकार से कर लीजिएगा, मैंने डायरेक्ट देख के लिख दिया, यहाँ पर क्या हुआ थर्टी वन, और यहाँ पर उन्नीस दूनी कितना हो जाएगा अड़तीस हो जाएगा। बात समझ रहे हैं, उन्नीस दूनी क्या हो जाएगा अड़तीस। तो हम लोग क्या फाइंड कर रहे हैं, अल्फा फाइंड कर रहे हैं। तो देखिए अल्फा में यहाँ पे दो केस जनरेट हो रहा है, एक हम लोग प्लस लेके चलेंगे एक बार, एक बार माइनस लेके चलेंगे। तो चलिए पैंतालीस से पैंतालीस लिख देते हैं, एक बार प्लस लेके चलेंगे तो ये प्लस है, यहाँ पर इकतीस है और यहाँ पर थर्टी एट है। इसको अगर ऐड करेंगे तो पाँच और एक छः, चार और तीन सात बटे थर्टी एट, काट देंगे तो ये दो बार में कट जाएगा, यहाँ से मिला दो, फिर और एक अल्फा और एक यहाँ से क्या मिलेगा, एक बार प्लस लेके चले एक बार माइनस लेके चलेंगे, पैंतालीस माइनस थर्टी वन बटे थर्टी एट, तो पैंतालीस में अगर इकतीस घटाएंगे तो पाँच में एक जाएगा तो चार, और चार में तीन जाएगा तो एक, और यहाँ पर बचा थर्टी एट। तो यहाँ से क्या हो गया दो सत्ते चौदह और यहाँ पर उन्नीस दूने अड़तीस, यानी सात बटे उन्नीस, सात बटे उन्नीस, और एक टर्म को क्या मिला दो मिला, यानी हमको अल्फा का वैल्यू दो ठो मिला, एक दो मिला और एक सात बटे उन्नीस मिला। और इस अल्फा के वैल्यू को हम लोग पुट कर देंगे, कहाँ पर पुट कर देंगे, यहाँ पर, ठीक है, इसमें पुट कर देते हैं, इसमें पुट कर दीजिए। इसमें जो बीटा बराबर ये आया है ना, इसको हमने इक्वेशन नंबर फोर मान लीजिए, इसको हमने इक्वेशन नंबर फोर मान लिया, इक्वेशन नंबर फोर में हम लोग पुट कर देते हैं, ठीक है। एक बार अल्फा के वैल्यू को टू माने पुट करेंगे और एक बार अल्फा के वैल्यू को सात बटे उन्नीस पुट करेंगे, ठीक है। तो चलिए पुटिंग, चलिए ना ये डायरेक्ट कर देते हैं। अल्फा का वैल्यू क्या लिया हमने, टू लिया, तो फोर से, फोर से हम लोग बीटा बराबर क्या लिखेंगे, nine minus five alpha, beta बराबर क्या हो जाएगा, बीटा बराबर नाइन माइनस फाइव अल्फा, तो नाइन का नाइन माइनस का माइनस फाइव का फाइव, और अल्फा का मान हमने क्या लिया, टू लिया, तो नाइन माइनस पाँच दूने दस, तो नाइन माइनस टेन कितना हो गया, माइनस वन, क्या आया, माइनस वन आया, ठीक है। यहाँ से एक मिला, फिर से अगर अल्फा का मान हम लोग लेके चलते हैं सात बट्टे उन्नीस, सात बट्टा उन्नीस, तब बीटा का मान क्या मिलेगा, देखिए बीटा का मान मिलेगा नाइन माइनस फाइव अल्फा बराबर नाइन का नाइन माइनस का माइनस फाइव का फाइव, अल्फा का मान सात बटे नौ है, सात बटा नौ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। चलिए सारा चीज ठीक है। सात बटे उन्नीस है, सात बटे उन्नीस, यहाँ पर सात बटे उन्नीस लिखना है आपको, सात बटे उन्नीस, यहाँ पर आप उन्नीस लिख दीजिएगा, सात बटे उन्नीस, अल्फा का मान क्या है, सात बटे उन्नीस लेके चला, बीटा बराबर नाइन माइनस फाइव अल्फा बराबर nine minus five into alpha का वैल्यू सात बटे उन्नीस हमने पुट कर दिया, नाइन का नाइन माइनस पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस बटा क्या हो गया उन्नीस। जब आप दोनों में भिन्न का घटाव करेंगे तो आपको जो आंसर मिलेगा क्या मिलेगा, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, यहाँ से आपको मिलेगा one thirty six upon nineteen, क्या मिलेगा one thirty six upon nineteen, ये वैल्यू मिलेगा। यानी देखिए अल्फा का जब आपने मान टू लिया तो बीटा का मान मिला माइनस वन, और जब आपने अल्फा का मान लिया सात बटे उन्नीस तो बीटा का मान मिला एक सौ छत्तीस बटे उन्नीस। अब देखिए यहाँ पर तो आपका दो केस जनरेट हो जा रहा है। अब आप बोलेंगे सर ये वाला सही है या फिर ये वाला सही है, तो हम चेक करने के लिए क्या करेंगे, हमने जो इक्वेशन थ्री, ये जो हमारा इक्वेशन थ्री आया है, दिख रहा है ये, ये जो इक्वेशन थ्री आया है, इस इक्वेशन थ्री से हम लोग सेटिस्फाई करेंगे कि हम लोग कौन से वैल्यू को लेंगे। तो चलिए हम लोग सेटिस्फाई कर लेते हैं यहाँ यहीं पे, ठीक है, हम लोग सेटिस्फाई कर लेते हैं, मन संतुष्टि, सेटिस्फाई मतलब मन संतुष्टि कर लेंगे कि हमारा अल्फा का मान क्या होगा, बीटा का मान क्या होगा, कौन वाला होगा सही। एक केस में आया है आपका अल्फा का मान, एक केस में आया है, यहाँ पे दिख रहा है, एक केस में आया है टू, अल्फा का मान टू और बीटा का मान माइनस वन, दिख रहा है, यानी टू है और माइनस वन है। अब यहाँ पर ले आइए, अल्फा का मान टू और बीटा का मान माइनस वन, ठीक है। और हमारा जो इक्वेशन थ्री है, इक्वेशन हमने जो इक्वेशन थ्री माना है, थ्री हमने जो समीकरण थ्री माना है, समीकरण थ्री ये दिख रहा है, क्या है, अल्फा स्क्वायर बीटा बराबर माइनस चार। क्या है, अल्फा स्क्वायर बीटा बराबर माइनस चार। तो आप अगर इसको वेरीफाई करेंगे तो अल्फा का वैल्यू पुट करेंगे टू है तो टू का स्क्वायर इंटू बीटा का वैल्यू क्या है, माइनस वन, माइनस वन हमने पुट कर दिया। यहाँ इधर क्या है, माइनस फोर है, तो टू का स्क्वायर कितना हुआ, फोर इंटू माइनस वन बराबर minus four, four into minus one तो माइनस फोर बराबर माइनस फोर। देखिए इस कंडीशन में ये सेटिस्फाई हो गया, इस कंडीशन में क्या हुआ, ये सेटिस्फाई हो गया। और अगर हम लोग ये लेके चलते हैं, कैमरा नीचे कीजिएगा, दिख रहा है, इस केस में क्या है, अल्फा का वैल्यू सात बटे उन्नीस है और बीटा का वैल्यू है एक सौ छत्तीस बटे उन्नीस। तो चलिए इस चीज को लिख लेते हैं, यहाँ पर दिख रहा है अल्फा का वैल्यू कितना है सात बटा उन्नीस है और बीटा का वैल्यू कितना है एक सौ छत्तीस बटा उन्नीस। दो वैल्यू मिला। तो यहाँ से अगर हम लोग इक्वेशन थ्री को अगर सेटिस्फाई करें, यहाँ से क्या है, अल्फा स्क्वायर बीटा बराबर माइनस फोर आना चाहिए। तो अल्फा का वैल्यू सात बटा उन्नीस है तो सात बटा उन्नीस का स्क्वायर और बीटा का वैल्यू क्या है एक सौ छत्तीस बटे उन्नीस, तो एक सौ छत्तीस बटा उन्नीस। अगर आप ये दोनों को सॉल्व करेंगे ना तो कभी भी यह माइनस फोर नहीं आएगा, कभी भी यह माइनस फोर नहीं आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि इस केस में सेटिस्फाई नहीं किया, जबकि ऊपर वाले केस में सेटिस्फाई कर गया। यानी अल्फा का वैल्यू हमको यहाँ पर देखिए दिख रहा है ये, यानी अल्फा का वैल्यू हमारा टू आया और बीटा का वैल्यू कितना आया, माइनस वन आया। अल्फा का वैल्यू टू आया और बीटा का वैल्यू कितना आया, माइनस वन, और ये होगा हमारा आंसर। ठीक है, लेकिन हमने जो Roots माना है, हमने Roots किस प्रकार से माना है, चलिए हम लोग Roots को देख लेते हैं कि Roots हमने किस प्रकार से मान के रखा है। तो Roots जो हमने माना था, Roots को हमने माना था, एक माना था टू अल्फा, एक माना था थ्री अल्फा और एक माना था बीटा। तो चलिए टू अल्फा निकाल लेते हैं। टू अल्फा मतलब क्या, टू इंटू अल्फा का वैल्यू कितना है, टू है, तो टू टू जा फोर। थ्री अल्फा, तो थ्री अल्फा निकाल लेते हैं, थ्री इंटू अल्फा का वैल्यू टू, तो टू लिखेंगे, थ्री टू या सिक्स, और बीटा, बीटा का वैल्यू कितना आया माइनस वन, तो यहाँ से लिखेंगे माइनस वन, यानी एक हमको मिला फोर, एक मिला सिक्स और एक मिला माइनस वन, और यही आपका फाइनल सॉल्यूशन है। बात समझ रहे हैं? अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन दिया जाए, कभी भी रेशियो का क्वेश्चन रहेगा तो आप इस प्रकार से सॉल्व करेंगे। अब चलिए हम लोग एग्जाम्पल नंबर टू में चलते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है कुछ इस प्रकार से है। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि the roots of the equation, एक इक्वेशन हमको गिवन है x के पावर में four minus six x cube plus eighteen x square minus thirty x plus twenty five equal to zero. इस प्रकार से एक इक्वेशन दिया गया है। Are of the form इसके जो Roots है, इसके जो Roots है कुछ इस प्रकार के फॉर्म में है। कैसे है? Alpha plus iota beta type के और beta plus iota alpha type के इसके Roots है। Where alpha and beta are real, find all the roots. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैं आपको फिर से रिपीट करके बता देता हूं। The roots of the equation x के पावर में four minus six x cube plus eighteen x square minus thirty x plus twenty five equal zero are of the form, यानी इस इक्वेशंस के जो Roots है कुछ इस प्रकार के फॉर्म में है, जहां अल्फा और बीटा हमारे क्या है, रियल Roots है, यानी रियल नंबर्स है। फाइंड ऑल द Roots, इसके जितने Roots होंगे सारे Roots हमको फाइंड करना है। बात समझ रहे हैं? तो चलिए फाइंड करते हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, जो आपको दिया गया है सबसे पहले सॉल्यूशन करेंगे। तो इसको हम लोग मान लेते हैं let, let P of x बराबर x के पावर में four minus six x cube plus eighteen x square minus thirty x plus twenty five equals to zero. बात समझ रहे हैं? ये हमारा क्या है इक्वेशन, ये गिवन इक्वेशन है। अब देखिए इसका अगर हम लोग डिग्री देखें, degree of P of x कितना है, इसका हाईएस्ट पावर कितना, फोर्थ, इसका डिग्री फोर होगा। यानी Roots, इसके Roots कितने होंगे, roots of P of x बराबर क्या होंगे, फोर होंगे। ठीक है, यहां पर हमको गिवन है कि अल्फा प्लस आयोटा बीटा और बीटा प्लस आयोटा अल्फा इसके दो Roots है। Let alpha plus iota beta and beta plus iota alpha be two roots of P of x बराबर जीरो। और आप देख पा रहे हैं ये जो दोनों Roots है, कैसे Roots है, इमेजिनरी Roots है, क्योंकि यहाँ पर आयोटा आयोटा लगा है। और मैंने आपको बताया था कि जो इमेजिनरी Roots होते हैं और इरेशनल Roots होते हैं वह हमेशा कंजुगेट पेयर में आते हैं। बात समझ रहे हैं, ये हमेशा क्या होते हैं, कंजुगेट पेयर में आते हैं। तो we know that, we know that imaginary roots, imaginary roots always occurs in conjugate pair, conjugate pair. बात समझ रहे हैं, always occur in conjugate pair, वो हमेशा क्या होता है, कंजुगेट पेयर में आते हैं। तब हम लोग क्या बोल सकते हैं, this implies alpha, देखिए alpha plus iota beta root है तो अल्फा माइनस आयोटा बीटा भी क्या होंगे, इसके Roots होंगे, and beta plus iota alpha इसके Roots है, इसका मतलब बीटा माइनस आयोटा अल्फा भी क्या होंगे, Roots होंगे। Alpha minus iota beta and beta minus iota alpha is also, is also roots of P of x बराबर जीरो। ये सब भी क्या होंगे, इसके Roots होंगे। तब हम बोल सकते हैं कि this implies, this implies जैसे एक हो गया अल्फा प्लस आयोटा बीटा, एक हो गया अल्फा माइनस आयोटा बीटा, एक हो गया beta plus iota alpha, beta plus iota alpha, एक हो गया beta minus iota alpha, beta minus iota alpha be Four roots four roots of equation p of x बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से हमको क्या हुआ, चार रूट्स इसका मिल गया, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, और रूट्स हमारा इस फॉर्म में है और अल्फा और बीटा हमारे क्या है, रियल है। अल्फा और बीटा हमारे क्या है, रियल है, यानी हमको अल्फा और बीटा का वैल्यू फाइंड करना है और यहाँ पर पुट कर देना है। बात समझ रहे हैं, सिंपली हमको कुछ नहीं करना है, अल्फा और बीटा के वैल्यू को फाइंड करना है और यहाँ पर हमको पुट कर देना है। तो चलिए हम लोग वही काम करेंगे, ठीक है, हमको जो करना है हम वही करेंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर हमको p of x ये गिवन है, तो p of x को यहाँ पर लिख लेते हैं, यानी क्या है, x के पावर में four minus six x cube plus eighteen x square minus thirty x plus twenty five plus twenty five, ठीक है, इस प्रकार से हमने लिख दिया। अब देखिए इसको हम लोग कंपेयर कर देंगे, जो ये देखिए हमारे क्या है, ये बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये क्या है, बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो इसको हम लोग कंपेयर किससे करेंगे, बाइक्वाड्रेटिक इक्वेशन से ही करेंगे, यानी ए एक्स के पावर में four plus b x cube plus c x square plus d x plus e बराबर जीरो से क्या कर देंगे, इसको कंपेयर कर देंगे, कंपेयर यानी तुलना कर दे रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर x के पावर में फोर यानी ए के सेंटर में कुछ नहीं यानी वन है, तो ए का वैल्यू वन मिल गया, एक्स क्यू एक्स क्यू मिल गया यानी बी के सेंटर में माइनस सिक्स, बी के सेंटर में minus six, x square x square मिल गया यानी सी के सेंटर में एटीन, एक्स एक्स मिल गया डी के सेंटर में माइनस थर्टी, डी के सेंटर में माइनस थर्टी और ई के सेंटर में कितना है ट्वेंटी फाइव, ई के सेंटर में कितना मिला ट्वेंटी फाइव। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, then by relation between, then by relation between roots and coefficients, हम लोग क्या करेंगे, Roots और Cofficients का जो रिलेशन है उसका यूज करके हम लोग अल्फा और बीटा के वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट क्या होता है, जितने भी रूट्स होंगे सारे का सम। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर रूट्स क्या है, alpha plus iota beta, alpha minus iota beta, beta plus iota alpha, beta minus iota alpha, तो सारे जितने भी रूट्स है सबका सम कर देंगे। तो चलिए करते हैं, अल्फा प्लस आयोटा बीटा एक रूट्स हो गया, plus alpha minus iota beta, alpha minus iota beta दूसरा रूट्स हो गया, plus beta plus iota alpha, beta plus iota alpha, iota alpha एक रूट्स हो गया, प्लस क्या है और beta minus iota alpha, beta minus iota alpha. इसका फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी बटा ए, माइनस बी बटा ए, तो माइनस का माइनस बी का वैल्यू कितना है माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स बटा ए का वैल्यू कितना है वन है, तो वन पुट कर दिया। बात समझ रहे हैं, बिल्कुल सिंपल है, टेंशन लेने का बात नहीं है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, alpha plus iota beta plus alpha minus iota beta plus beta plus iota alpha plus beta minus iota alpha बराबर सिक्स, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यानी सिक्स। अब देखिए plus iota beta minus iota beta cancel हो गया, plus iota alpha minus iota alpha खत्म हो गया। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं alpha alpha two alpha beta beta two beta बराबर सिक्स। तो हम लोग बोथ साइड क्या कर रहे हैं, टू से डिवाइड कर दे रहे हैं। तो टू से डिवाइड कर देंगे तो ये अल्फा बचेगा, टू से डिवाइड कर देंगे तो ये बीटा बचेगा, टू से डिवाइड कर देंगे तो थ्री बचेगा। इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर वन। इसका हमने नाम क्या दे दिया, इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, अब हम लोग आगे बात करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारे Roots कितने बनेंगे, मैंने लिखा, कहाँ लिखा, देखिए यहाँ पर इसके फोर Roots बनेंगे। अब फोर Roots बनेंगे यानी इसके फोर रिलेशन होंगे। तो आप इसको फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम लोग इधर बात करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो जो हमको यहाँ पर मिला था हमने इस चीज़ को यहाँ पर लिख लिया। ए बराबर वन मिला, बी बराबर माइनस सिक्स, सी बराबर एटीन, डी बराबर माइनस थर्टी, ई बराबर ट्वेंटी फाइव, और हमको यहाँ पर एक इक्वेशन मिला था अल्फा प्लस बीटा बराबर थ्री। हमारा जो पॉलिनोमियल है यह हमारा फोर्थ डिग्री का है, यानी इसके फोर Roots होंगे। अब फोर Roots होंगे यानी इसके फोर रिलेशन होंगे। और ये था हमारा फर्स्ट रिलेशन, ये था हमारा first relation alpha plus beta बराबर थ्री। अब चलिए हम लोग बात करते हैं इसके सेकेंड रिलेशन के ऊपर। तो सेकेंड रिलेशन कैसे बात किया जाता है, तो पहले आप रूट को देख लीजिए। रूट हमारा क्या क्या था, तो रूट हमारा था एक अल्फा प्लस आयोटा बीटा, एक था हमारा अल्फा माइनस आयोटा बीटा, एक था बीटा प्लस आयोटा अल्फा, और एक है हमारा बीटा माइनस आयोटा अल्फा। तो क्या होता है, फर्स्ट जो रिलेशन होता है सब इसमें हम लोग एक एक टर्म लिखते हैं, और जो सेकंड रिलेशन होता है इसमें हम लोग दो दो टर्म लिखते हैं। यानी इसका एक बार इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यानी alpha plus iota beta into इसके साथ अल्फा माइनस आयोटा बीटा के साथ, ठीक है, प्लस एक बार इसके साथ हो गया, इसको एक बार इसके साथ करेंगे अल्फा प्लस आयोटा बीटा और इसके साथ बीटा प्लस आयोटा अल्फा के साथ बीटा प्लस आयोटा अल्फा, इसके भी साथ हो गया। फिर अल्फा प्लस आयोटा बीटा को इसके साथ करेंगे, अल्फा प्लस आयोटा बीटा को इसके साथ, किसके साथ, बीटा माइनस आयोटा अल्फा। तो इसको हमने इसके साथ कर दिया, इसके साथ कर दिया, इसके साथ कर दिया, यानी इसका काम खत्म हो गया। अब इस पर देखेंगे, इसको पहले इसके साथ करेंगे अल्फा माइनस आयोटा बीटा इसके साथ बीटा प्लस आयोटा अल्फा के साथ, बीटा प्लस आयोटा अल्फा के साथ। फिर इसका इधर करते हैं, इसका अल्फा माइनस आयोटा बीटा को इसके साथ कर दिया, अब इसके साथ बीटा माइनस आयोटा अल्फा के साथ, बीटा माइनस आयोटा अल्फा के साथ, ठीक है। इसका हमने इसके साथ कर दिया, इसके साथ कर दिया, यानी इसका भी काम खत्म। अब इसको करेंगे इसके साथ, beta plus iota alpha into beta minus iota alpha. देखिए यहाँ पर होता है माइनस बी बटा ए और यहाँ पर हमारा होता है सी बटा ए, और सी का वैल्यू आप देख सकते हैं कितना है, सी का वैल्यू है एटीन और ए का वैल्यू है वन, तो ये होगा एटीन बटे वन। बात समझ रहे हैं।
जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार से मिलेगा। अब देखिए जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपको मिलेगा, यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा घर में, तो आपको मिलेगा two alpha square plus two beta square plus four alpha beta, इस प्रकार से मिलेगा। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो काट कूट के आपको ये फाइनल रिजल्ट ये मिलने वाला है और इसका वैल्यू कितना है, 18 है। और हम लोग अब क्या करेंगे, बोथ साइड टू से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पर डिवाइड कर देंगे तो यह बचा अल्फा स्क्वायर, ये बचा बीटा स्क्वायर, ये बचा alpha beta, two alpha beta बराबर नाइन। बात समझ रहे हैं? इसको हमने टू से डिवाइड कर दिया, इसको भी टू से, इसको भी टू से, इसको भी टू से, यही बचेगा। थोड़ा मैं चेक कर लेता हूँ यही बच रहा है क्या बच रहा है, alpha square plus beta square plus two alpha beta बराबर नाइन, ठीक है, यही बचेगा आपका, यही बचेगा। और इसका हमने नाम दे दिया, जैसे रिजल्ट टू है यानी रिलेशन टू है, इसीलिए हमने इसका नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। इसी प्रकार से आप अगला रिलेशन कीजिएगा और अगला रिलेशन हमारा क्या होता है, तीन तीन टर्म लेके करते हैं। तो आप चाहे तो अगले रिलेशन को कर सकते हैं और अगर नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी फिलहाल मैं इसको स्किप कर दे रहा हूं, आप चाहे तो घर में ट्राई कर सकते हैं और इसका नाम दे दीजिएगा आप इक्वेशन नंबर थ्री। देखिए असल में हमारा क्या होगा, इक्वेशन नंबर वन से और इक्वेशन नंबर फोर से अभी जो हम लोग एक इक्वेशन फाइंड करेंगे, इसी दोनों इक्वेशन से ही हमारा सारा काम होने वाला है। बात समझ रहे हैं, यही दोनों इक्वेशन से हमारा काम होगा। बाद बाकी ये इक्वेशन क्या होंगे, सेटिस्फाई कराने में काम आएंगे। हमारा अल्फा बीटा का जो वैल्यू आएगा उसको हम लोग खाली सेटिस्फाई कराने के लिए इक्वेशन नंबर टू का और इक्वेशन नंबर थ्री का यूज करेंगे, नहीं तो ऐसे दोनों इक्वेशन का कोई यूज नहीं है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं फोर्थ रिलेशन के ऊपर। फोर्थ रिलेशन में क्या होता है, हम लोग चार चार लिखते हैं, ठीक है। अब फर्स्ट रिलेशन मतलब एक एक, सेकंड रिलेशन यानी दो दो, थर्ड रिलेशन यानी तीन तीन, फोर्थ रिलेशन यानी फोर फोर, और फोर्थ रिलेशन ही यहाँ पर लास्ट रिलेशन है। लास्ट, लास्ट रिलेशन मतलब क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ Roots. तो प्रोडक्ट कर दीजिए सबका, जितने Roots है, एक है alpha plus iota beta, alpha plus iota beta into alpha minus iota beta into क्या है, beta plus iota alpha, beta plus iota alpha into क्या है, बीटा माइनस आयोटा अल्फा। देखिए यहाँ पर आपने लिया था माइनस बी बटा ए, ये हुआ आपका सी बटा ए, ये होगा माइनस डी बटा ए, तो ये होगा आपका ई बटा ए, और ई का वैल्यू कितना है, ई का वैल्यू आपका पच्चीस, पच्चीस और ए का वैल्यू वन, तो पच्चीस बटा वन लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ए प्लस बी और A minus B, A plus B A minus B का फॉर्मूला बैठा सकते हैं, यानी alpha plus iota beta, alpha minus iota beta. तो इसका फॉर्मूला होता है A square minus B square, तो alpha square minus iota square beta square हो जाएगा, और आयोटा स्क्वायर का वैल्यू होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा बीटा स्क्वायर। उसी प्रकार यहाँ पर है beta plus iota alpha, beta minus iota alpha, तो यहाँ पर भी A plus B into A minus B का फॉर्मूला लगेगा, यानी पहले beta square minus iota square alpha square, तो आयोटा स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, यहाँ पर अल्फा स्क्वायर बराबर पच्चीस, ठीक है। अब देखिए alpha square plus beta square, ये भी आपका alpha square plus beta square है, तो ये लिख सकते हैं alpha square plus beta square का होल स्क्वायर बराबर पच्चीस। अब इधर स्क्वायर है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल निकाल देंगे, तो alpha square plus beta square बराबर क्या हो गया, पाँच हो गया, और इसका हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर फोर।
बात समझ रहे हैं, इसका हमने नाम क्या दे दिया, इक्वेशन नंबर फोर। अब हम लोग क्या करते हैं, इक्वेशन नंबर वन से काम करते हैं। यहाँ, यहाँ से आप या तो अल्फा का मान फाइंड कर दीजिए या फिर बीटा का मान फाइंड करके यहाँ पर आप पुट कर दीजिए। तो चलिए करते हैं from one, from one, one क्या है हमारा, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या है, थ्री है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से अल्फा का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, अल्फा बराबर थ्री है प्लस बीटा उधर जाने से माइनस बीटा, और इसका हमने नाम दे दिया स्टार। क्या नाम दे दिया, स्टार। और इस अल्फा के वैल्यू को हम लोग इक्वेशन नंबर फोर में पुट कर देते हैं। चलिए उधर चलते हैं। अब putting the value of alpha into equation four we get, हम लोग इक्वेशन नंबर फोर में इसके वैल्यू को पुट कर देते हैं। ठीक है, इक्वेशन नंबर फोर हमारा क्या है, यहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है। इक्वेशन नंबर फोर है हमारा alpha square plus beta square बराबर पाँच, और अल्फा का वैल्यू है हमारा थ्री माइनस बीटा, तो इसके वैल्यू को हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे। तो चलिए हम लोग इक्वेशन फोर को पहले लिख लेते हैं। क्या है इक्वेशन फोर हमारी, क्या है, alpha square plus beta square बराबर पाँच है, और यहाँ पर हमारा अल्फा का वैल्यू कितना है, थ्री माइनस बीटा है। अल्फा का वैल्यू कितना है, थ्री माइनस बीटा। फ्रॉम कहाँ से, फ्रॉम स्टार रिजल्ट से, फ्रॉम स्टार से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर अल्फा है तो अल्फा का वैल्यू थ्री माइनस बीटा, तो यहाँ पर थ्री माइनस बीटा आप पुट कर देंगे तो थ्री माइनस बीटा का स्क्वायर प्लस क्या है, बीटा का स्क्वायर बराबर फाइव। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो A square minus two A B plus B square plus B square, यानी इसको हमने ए माना, इसको बी माना, यानी इसलिए बी स्क्वायर यानी beta square plus beta square. अब देखिए प्लस फाइव इधर आएगा तो माइनस फाइव बराबर जीरो बचेगा। अब देखिए एक बीटा स्क्वायर, एक बीटा स्क्वायर, दो बीटा स्क्वायर माइनस यहाँ से क्या हो गया सिक्स बीटा। अब नाइन में फाइव जाएगा तो क्या बचेगा फोर बराबर जीरो। बोथ साइड क्या कर देते हैं, टू से भागा दे देते हैं, टू से भागा दे देंगे तो ये beta square minus three beta plus two बराबर जीरो। अब यहाँ पर क्या कर देते हैं, फैक्टराइजेशन मेथड से इसका फैक्टर फाइंड कर देते हैं, Roots फाइंड करेंगे इसका। तो बीटा स्क्वायर थ्री बीटा को लिख सकते हैं minus beta minus two beta plus two बराबर जीरो। यहाँ से देखिए आपको बीटा स्क्वायर है, बीटा यानी बीटा कॉमन मिलेगा तो बीटा कॉमन ले लिया, दो टो था तो यहाँ पर एक टो बचेगा, बीटा कॉमन आ गया सिर्फ एक बचेगा। यहाँ से हम लोग दो कॉमन ले सकते हैं तो माइनस दो हमने ले लिया कॉमन, माइनस दो ले लिया तो ये बीटा बचा, माइनस प्लस माइनस दो कॉमन ले लिया, दो आ गया तो यहाँ पर क्या बचेगा वन बचेगा बराबर जीरो। तो beta minus one, beta minus one, तो यहाँ पर हम लोग बीटा माइनस वन एक ठो लिखेंगे और ये बीटा माइनस टू एक ठो लिखेंगे, बीटा माइनस टू बराबर जीरो। तो यहाँ से आपको Roots मिल जाएगा एक बीटा माइनस वन बराबर जीरो, तो यहाँ से आपको मिल गया बीटा बराबर वन और बीटा माइनस टू बराबर जीरो, यानी बीटा बराबर टू। बात समझ रहे हैं? देखिए आपको दो दो वैल्यू मिला, बीटा का दो वैल्यू मिला, और जब आपको दो वैल्यू मिलता है ना तब आप क्या करेंगे, कोई दूसरे इक्वेशन में, कोई दूसरे इक्वेशन, जैसे हमने यहाँ पर सॉल्व किसको किसको किया, वन को किया और फोर को किया, तो वन फोर में तो ये सेटिस्फाई करेंगे, लेकिन वन फोर को छोड़कर कोई दूसरे इक्वेशन में पुट करके देखिए जो वैल्यू आया आपको अल्फा और बीटा का जो वैल्यू मिलेगा उसको आप कोई दूसरे इक्वेशन, या तो आप इक्वेशन नंबर इक्वेशन टू में पुट करके देखिए या फिर इक्वेशन थ्री में पुट करके देखिए, अगर वो सेटिस्फाई करेगा तभी वो Roots होगा, नहीं तो वो Roots नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया।
हम लोग टू पर चेक करेंगे, आप थ्री पर घर में खुद ट्राई करके देखिएगा, ठीक है, आप खुद ट्राई करके देख लीजिएगा घर में। इस प्रकार से करना है, सिंपल आपको मल्टीप्लाई करना है, कुछ तो काम है ही नहीं। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, स्टार इक्वेशन में, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है स्टार इक्वेशन। स्टार इक्वेशन क्या है हमारा, अल्फा माइनस थ्री बीटा। तो अल्फा यहाँ पर क्या करेंगे, बीटा के वैल्यू को पुट कर देंगे तो हमको अल्फा का वैल्यू मिल जाएगा। अब यहाँ पर आ जाते हैं, दिख रहा है from star, from star, star में क्या है हमारा अल्फा बराबर थ्री माइनस बीटा है, ठीक है। अब बीटा का वैल्यू हम लोग सबसे पहले वन पुट कर देते हैं, बीटा बराबर वन, तो अल्फा बराबर थ्री माइनस वन यानी टू हो गया, और बीटा के वैल्यू को हम लोग टू पुट कर देते हैं, यानी अल्फा बराबर थ्री माइनस टू बराबर वन। तो देखिए आपको यहाँ से क्या मिल रहा है कि जब आपने अल्फा का वैल्यू, अल्फा का वैल्यू वन रखा तो बीटा का वैल्यू टू मिला, अल्फा का वैल्यू वन तो बीटा का वैल्यू टू, और जब आपने अल्फा का वैल्यू यहाँ पर टू आया तो बीटा का वैल्यू वन है, अल्फा का वैल्यू टू तो बीटा का वैल्यू वन, ये आपको मिला। अब आपको देखना है कि कौन सा रूट होगा, ये रूट होगा या फिर ये रूट होगा, बात समझ रहे हैं। तो चलिए हम लोग चेक करते हैं, हम लोग चेक करते हैं। तो अभी देखिए फिलहाल मेरा इक्वेशन टू हमने लाया है और इक्वेशन थ्री को आप घर में लेके आइएगा और आप चेक कर लीजिएगा, इस पर भी चेक कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए इस पर सेटिस्फाई नहीं करता है ना तो हम लोग इसको रूट नहीं बोलेंगे। तो आप घर में ट्राई कर लीजिएगा, कोशिश कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अभी जो हमारे पास इक्वेशन आया है उस इक्वेशन पर हम लोग चेक करके देख लेते हैं कि यह सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर सेटिस्फाई करेगा तो वह रूट हो जाएगा, सेटिस्फाई नहीं करेगा तो वह रूट नहीं होगा। आप घर में चेक कर लीजिएगा, ठीक है। घर में जब तक चेक नहीं कीजिएगा आपको समझ में नहीं आने वाला है। तो अल्फा बराबर वन, बीटा बराबर टू लेके देखते हैं, अल्फा बराबर वन, बीटा बराबर टू, तो अल्फा का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर यानी टू का square plus two alpha beta, two into alpha का वैल्यू वन, बीटा का वैल्यू टू, इसको सॉल्व करें, एक का स्क्वायर एक प्लस दो का स्क्वायर चार प्लस दो दूने चार, तो चार चार आठ और एक नौ। तो देखिए यह इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर गया, यानी अल्फा का वैल्यू वन और बीटा का वैल्यू टू इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दिया। तो क्या ये इक्वेशन सेटिस्फाई करेंगे क्या, अल्फा बराबर अगर टू लेकर लेते हैं और बीटा बराबर हम लोग अगर वन ले लेते हैं, इस पर चेक करके देखते हैं। तो अल्फा का वैल्यू टू ले लिया, यानी टू का स्क्वायर फोर, बीटा का स्क्वायर, बीटा का वैल्यू वन तो वन का square one, two alpha beta two, alpha का वैल्यू टू, टू टू जा फोर और बीटा का वैल्यू वन तो टू फोर जा टू टू जा, चलिए यहाँ पर पुट कर दें, टू है ना, टू, अल्फा का वैल्यू कितना है टू है तो टू इंटू बीटा का वैल्यू कितना वन तो वन, तो दो दूनी चार, चार एक चार, यानी यहाँ से भी क्या है चार, तो चार चार आठ और एक नौ। तो आप देख रहे हैं कि यह भी सेटिस्फाई कर गया, यह भी सेटिस्फाई किया, यह भी सेटिस्फाई किया, लेकिन आपको घर में इक्वेशन नंबर थ्री भी निकाल लेना है और इक्वेशन नंबर थ्री पर भी आप चेक कर लीजिएगा, आप इक्वेशन नंबर थ्री पर भी चेक कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए एक सेटिस्फाई करता है, कौन सेटिस्फाई कर रहा है कौन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, आपको चेक कर लेना है, इतना आप कर लीजिएगा काम। अगर सेटिस्फाई दोनों किया तो ये भी रूट्स होंगे, ये भी रूट्स होंगे, और अगर सेटिस्फाई अगर कोई दोनों में से एक नहीं किया तो एक नहीं होंगे और एक होंगे। लेकिन आपके बुक में जो आंसर है इस आंसर को भी मान के चला है। तो अभी हम लोग इसी को अभी हम लोग मान के चल रहे हैं, आप घर में इस पर चेक कर लीजिएगा, और अगर ये हो जाता है इक्वेशन नंबर थ्री को भी अगर सेटिस्फाई कर देता है तब ये भी होगा, और अगर नहीं करता है तो ये नहीं होगा, केवल ये होगा। और अगर दोनों करता है सेटिस्फाई तो दोनों होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अल्फा बराबर क्या लिखा जाएगा, अल्फा बराबर वन और बीटा बराबर टू। आपके बुक में यही आंसर दिया हुआ है, अल्फा बराबर वन बीटा बराबर टू। तो आप चेक कर लीजिएगा, सबसे बेस्ट है, आप चेक कर लीजिए अल्फा बराबर वन बीटा बराबर टू। हमने क्या क्या लेके चला, देखिए एक लेके चला अल्फा प्लस आयोटा बीटा, तो अल्फा का वैल्यू वन पुट कर दिया तो वन प्लस आयोटा का आयोटा, बीटा का वैल्यू टू, टू आयोटा हो गया। फिर हमने एक लेके चला था alpha minus iota beta, alpha का वैल्यू फिर सिर्फ माइनस आ जाएगा यहाँ पर। फिर एक लेके चला था beta plus iota alpha, same चीज़ है, सेम चीज़ दोनों होगा, ये भी होगा ये भी होगा। क्यों होगा अभी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप इक्वेशन नंबर थ्री भी करते हैं ना फिर भी आने वाले, कैसे आने वाला अभी मैं आपको सब समझा देता हूँ। तो बीटा, बीटा क्या है टू, तो टू प्लस आयोटा का आयोटा और अल्फा का वैल्यू कितना है वन, तो वन छोड़ दीजिए, वन नहीं लिखना है। बीटा माइनस आयोटा अल्फा क्या हो जाएगा टू माइनस आयोटा। देखिए यहाँ पर क्या क्या आपको मिल रहा है, एक मिला वन प्लस टू आयोटा, एक मिला वन माइनस टू आयोटा, एक टू प्लस आयोटा, एक टू माइनस आयोटा, यही मिला ना इस केस में। और अगर मान के चलिए अगर हम लोग इसको लेके चलते हैं, अगर अल्फा बराबर टू को लेके चलते हैं और बीटा बराबर वन लेके चलते हैं, इस केस में क्या मिलेगा इसको भी देख लेते हैं। तो अल्फा प्लस आयोटा बीटा है तो अल्फा का वैल्यू आपको टू पुट करना है, तो टू प्लस आयोटा का आयोटा, बीटा का वैल्यू वन, तो सिर्फ आयोटा रहेगा, ठीक है। तो इसका कंजुगेट आएगा यानी टू माइनस आयोटा आएगा जो इसका वैल्यू होगा। फिर beta plus iota alpha, beta का वैल्यू कितना है वन, तो वन दीजिए, प्लस का प्लस आयोटा का आयोटा अल्फा, अल्फा का वैल्यू तो टू, तो टू आयोटा, ठीक है। उस तरह इसका माइनस वाला तो वन माइनस टू आयोटा। तो आप देख सकते हैं दोनों रूट सेम है, one plus two iota, one plus two iota, one minus two iota, one minus two iota, two plus iota, two plus iota, two minus iota, two minus iota, यानी दोनों सही है दोनों। अगर आप इसको लेते हैं तो ये भी रूट है और अगर आप इसको लेते हैं तो ये भी रूट है। तो देखिए आपको इस प्रकार से Questions को सॉल्व करना है। तो चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। और हमारा जो अगला लेक्चर आएगा उस लेक्चर में हम लोग एपी, एपी से रिलेटेड, एपी से रिलेटेड हम लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे, फिर हम लोग जीपी से रिलेटेड करेंगे, फिर हम लोग एचपी से रिलेटेड करेंगे, फिर हम कुछ कंडीशंस वाले Questions को करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।